अस्सलाम दोस्तों, Estate forward में खुश आमदीद। आज मैं आपको M D scheme one sector तेईस का विजिट करा रहा हूँ। ये देखो, ये हम डेढ़ सौ फीट रोड के ऊपर खड़े हैं और सामने सेक्टर तेईस है इसका और और मेरे पीछे इसका सेक्टर बाईस है। तो ये डेढ़ सौ फीट का रोड है M D scheme one का और ये आगे जा रहा है सेक्टर चौबीस और पच्चीस को। तो आज ये आपको लोकेशन का भी विजिट करा रहा हूँ, उसके साथ साथ मैं इसके सेक्टर तेईस का मैप भी बताऊँगा और इसके अलावा यहाँ के जो करंट रेट क्या है इस वक्त 2022 के अंदर, तो फिर वो भी आपको बताऊँगा। ठीक है, तो ये अभी पूरा सेक्टर तेईस चल रहा है, ये सेक्टर तेईस। अच्छा, यहाँ पे सौ गज़, दो सौ गज़ और चार सौ गज़ के रेजिडेंशियल प्लॉट हैं और कमर्शियल प्लॉट भी हैं। तो इस हवाले से इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के हवाले से बहुत अच्छी जगह है, जिसके पास कम आमदनी है तो वो इन्वेस्टमेंट कर सकता है। तो ये है सेक्टर तेईस की लोकेशन। ये सारा सेक्टर तेईस के जो प्लॉट की जो कटिंग हुई हुई है तो ये सारी हुई है। ये ये उसका मैप है सेक्टर तेईस का M.D.A Scheme 1 का। अच्छा, रोड के हवाले से बात कर लें तो वो डेढ़ सौ फीट का रोड है जहाँ पे हम खड़े थे, वो भी मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, यहाँ पे सौ गज़, दो सौ गज़ और चार सौ गज़ की कैटेगरी है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही वीडियो के अंदर बता दिया था। अच्छा, यहाँ पे यहाँ से एक नाला भी गुजर रहा है और जो चालीस फीट रोड के बाद स्टार्ट होता है। अच्छा, ये डेढ़ सौ फीट का रोड है जो जिसके पर हम खड़े हुए थे। ये ये डेढ़ सौ फीट चौड़ा रोड है और उस ये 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 आप देख सकते हैं, इसके साथ कमर्शियल प्लॉट हैं जो तकरीबन चार चार सौ गज़ के हैं। इसके अलावा चार सौ गज़ के रेजिडेंशियल भी उसके साथ साथ। अच्छा, अंदर साठ फीट का रोड है, चालीस फीट का रोड है और तीस फीट का भी रोड है। अंदर के जो चौड़े रोड हैं वो तो वो, वो साठ फीट के हैं। रेट के हवाले से यहाँ बात कर लें तो यहाँ पे तकरीबन आपको सौ गज़ का प्लॉट है तीन लाख से लेके तीन लाख पिचहत्तर हज़ार की रेंज के अंदर मिल जाता है, यानी कि पौने चार लाख तक आपको सौ गज़ का मिल जाता है। और दो सौ गज़ के प्लॉट के हवाले की बात कर लें तो यहाँ दो सौ गज़ का प्लॉट तकरीबन यहाँ पे आपको मिल जाता है चार लाख से लेके साढ़े पाँच लाख की रेंज के अंदर आपको तकरीबन साढ़े चार से लेके साढ़े पाँच तक आपको दो सौ गज़ का मिल जाता है। साढ़े पाँच, साढ़े चार लाख से लेके साढ़े पाँच लाख की रेंज के अंदर दो सौ गज़ का मिल जाता है। और अगर बात कर लें चार सौ गज़ का, चार सौ गज़ का यहाँ पे नौ लाख से लेके बीस लाख की रेंज के अंदर मिलता है। नौ लाख से बीस लाख की रेंज में चार सौ गज़ का मिल जाता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा हौसला बढ़ाएं, घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, खुदा हाफिज़।